नमस्ते दर्शक मित्रों, sardar vallabhbhai patel के बारे में दो बात कहना चाहता हूँ। तब आज का हमारा विषय है sardar vallabhbhai patel की गौरव गाथा। sardar vallabhbhai patel ने भारत के उप प्रधानमंत्री के रूप पर रहकर भारत के लिए बहुत कुछ किया था। उन्होंने पाँच सौ बासठ रजवाड़ाओं का विलीनीकरण किया था और उनके इस विलीनीकरण के कारण ही एक अखंड भारत का निर्माण हो सका। sardar vallabhbhai patel वकील के रूप में रहकर बहुत सारे रुपये कमाते थे, लेकिन उन्होंने मात्र देश के लिए अपनी वकीलात छोड़ दी और भारत देश की सेवा में लग गए। उनके ऐसे कार्यों के कारण हम उनको लौह पुरुष की उपमा देते हैं, उनको लौह पुरुष का बिरुद देते हैं। sardar vallabhbhai patel के बारडोली के कार्यक्रम में बहुत ही महत्वपूर्ण सफलता के बाद उनको sardar की उपमा प्राप्त हुई। sardar vallabhbhai patel बहुत ही महान नेता थे, जो भारत देश के आज़ादी में महत्वपूर्ण भाग भज, जिन्होंने भारत के आज़ादी में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। sardar vallabhbhai patel का जन्म इकतीस अक्टूबर अठारह सौ सत्तावन को, अठारह को, अठारह सौ सत्तावन को, अ, भा-, भारत गुजरात के नडियाद गांव में हुआ था। उनकी माता का नाम लाडबाई और उनके पिता का नाम झवेर भाई था। उनकी माता एक सामान्य गृहिणी थी और उनके पिता एक सामान्य किसान थे। sardar vallabhbhai patel बचपन से ही होशियार और विद्वान थे। sardar vallabhbhai patel ने मात्र अपने देश के लिए ही अपनी पूरी जिंदगी को कुर्बान कर दिया था। sardar vallabhbhai patel ने अपनी हाई स्कूल की शिक्षा, हाई स्कूल की शिक्षा एन के, एन के हाई स्कूल से प्राप्त की थी और उनके बाद उनके घर की आर्थिक परिस्थिति खराब होने के बावजूद उनके पिता ने उनको को-, कॉलेज भेजने का निर्णय लिया, लेकिन sardar patel ने इस बात की सख्त मनाही कर दी और फिर sardar patel ने कहा कि मैं अपनी बैरिस्टर की उपाधि ऐसे ही प्राप्त कर लूंगा। और उसके बाद उन्होंने तीन साल तक कड़ी मेहनत की और उस तीन साल की कड़ी मेहनत के बाद उन्होंने बैरिस्टर की उपाधि प्राप्त की। sardar vallabhbhai patel हमारे भारत के एक राजनेता थे और साथ ही एक वकील थे, जिन्होंने भारत को एक सूत्र में बांधने का कार्य किया था। sardar vallabhbhai patel ने इसके लिए कड़ा संघर्ष किया था। sardar vallabhbhai patel कहते थे कि सफलताएं हमारे मार्ग में बाधक हो सकती है, सफलता के लिए हमें बहुत कुछ करना पड़ेगा, हमारा से, हमसे जो हो सके वह हम सब कुछ करेंगे। और ये उपरांत ये, वो यह भी कहते थे कि सफलताएं हमारे मार्ग में बाधक है, इसीलिए पहले अपनी आंखों को लाल होने दीजिए और फिर हर एक मुसीबत का सामना डटकर और मजबूत हाथों से कीजिए। sardar vallabhbhai patel भारत के पहले गृह प्रधान और उप प्रधानमंत्री के रूप में उन्होंने दिल्ली और पंजाब से आए शरणार्थियों के लिए, अ, शांति का वातावरण प्रस्थापित किया था। sardar vallabhbhai patel का भारत में इतना मान सम्मान था और उनकी छवि और उनका व्यक्तित्व भारत में ऐसा था कि हर एक भारतीय उनको वड़ा प्रधान के रूप में देखना चाहता था। लेकिन भारतवासियों की यह इच्छा पूरी न हो सकी, क्योंकि गांधी जी के निर्णय के अनुसार जवाहरलाल नेहरू भारत के पहले प्रधानमंत्री बनेंगे।
लेकिन sardar patel के जीवन भर से यह बात तो स्पष्ट होती है कि कोई भी इंसान महान बनकर यहाँ पर नहीं आता, लेकिन यहाँ आकर ही महान बनता है। sardar vallabhbhai patel एक ऐसे व्यक्ति थे कि जिनके बारे में हम सोचते हैं तो हमें लोखंडी पुरुष, sardar जैसी अनेक उपमाएं उनके बारे में याद आती है। sardar vallabhbhai patel कब बैरिस्टर वल्लभ भाई पटेल में से sardar vallabhbhai patel और लौह पुरुष वल्लभ भाई पटेल बन गए, इस बात का हमें पता ही नहीं चला। sardar vallabhbhai patel का निधन 15 दिसंबर 1950 के रोज हुआ था। sardar vallabhbhai patel का निधन होते ही पूरा भारत शोक में डूब गया डूब गया था। sardar vallabhbhai patel का निधन होते ही पूरे भारत में शांति का वातावरण प्रस्थापित हुआ था और हर एक भारतवासियों के दिल में उनके बारे में करुणा थी। sardar वल्लभ इस, इसी के साथ भारत ने अपना एक महान नेता खोया था। शायद ही ऐसा अपने हमें नेता मिल सके जिसने आधुनिक भारत के इतिहास में इतनी महत्वपूर्ण भूमिकाएं निभाई हो। इस तरह sardar vallabhbhai patel के जीवन से प्रेरणा लेकर हमें भी उनकी तरह महान बनना चाहिए। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें।